दोस्तों, shahrukh khan साहब को pathaan के वीएफएक्स से लग रहा है डर, आखिरकार क्यों, जानेंगे विस्तार से इस वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप लोग देख रहे हैं हिंदुस्तान पल न्यूज। जी आपको बता दें कि shahrukh khan साहब कभी भी अपनी फिल्म में कोई कमी नहीं रहने देना चाहते। जब तक उनको खुद सेटिस्फाइड नहीं होता तब तक उस फिल्म को लेकर कोई अपडेट या उससे जुड़ी कोई बड़ी कंटेंट नहीं रिलीज करते। और ऐसे में देखा जाए तो बिल्कुल वही हुआ है और इसी की वजह से ट्रेलर भी डिले किया गया है। और आप लोग जानते होंगे कि ट्रेलर 10 जनवरी को आ रहा है, जो कि ऑलरेडी डिले डेट पे आ रही है। तो ऐसे में ट्रेलर के डिले होने के पीछे का कारण भी वीएफएक्स है। जी हाँ, shahrukh khan साहब भी pathaan के वीएफएक्स से संतुष्ट नहीं हैं और इसीलिए वो आदित्य चोपड़ा साहब से इस बारे में बातचीत करके जी हाँ फिर से pathaan के वीएफएक्स पर काम करवा रहे हैं। जी आपको जानकारी के लिए बता दें कि pathaan के वीएफएक्स पर फिलहाल काम हो रहा है, वो भी रेड चिली इंटरटेनमेंट के बैनर तले। जी हाँ बता दें कि रेड चिली इसके वीएफएक्स पर काम कर रही है, जो कि shahrukh khan साहब की कंपनी है। और इस कंपनी ने इसके वीएफएक्स का काम फिर से स्टार्ट किया था और इस कंपनी ने इसके वीएफएक्स के काम को बहुत जल्द निपटा देगी और इसके लिए डे और नाइट दोनों ही शेड्यूल्स में काम किया जा रहा है। हाल ही में जो रिपोर्ट निकल के आई है और इसी वजह से pathaan का ट्रेलर डिले हुआ था। वेल, देखा जाए तो pathaan के ट्रेलर और फिल्म में किसी भी तरह की कोई कमी नहीं देखना चाहते हैं shahrukh khan साहब। ऑफ कोर्स होना भी नहीं चाहिए क्योंकि shahrukh khan साहब की फिल्म है और ऐसे में देखा जाए तो shahrukh khan साहब के हेटर्स की कोई कमी नहीं है और ऐसे में वो मौका तलाशते रहते हैं कुछ भी ऐसी कमजोर कड़ी मिल जाए जिससे फिल्म को नुकसान पहुंचाया जाए। लेकिन shahrukh khan तो shahrukh khan साहब हैं, ऐसे में वो कोई मौका नहीं देना चाहते और इसीलिए जब तक वो खुद को सेटिस्फाई नहीं कर लेते वीएफएक्स को लेकर तब तक उन्होंने ट्रेलर को डिले रखा है। लेकिन अब ये ट्रेलर 10 जनवरी को आ जाएगा क्योंकि मेकर्स ने इसको लेकर ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दी है, क्योंकि रेड चिली ने इसके वीएफएक्स का काम लगभग कंप्लीट कर ही दिया है और लगभग वीएफएक्स का काम बहुत जल्द कंप्लीट हो ही जाएगा क्योंकि रेड चिली डे और नाइट शेड्यूल में पूरा काम को बहुत तेजी से कर रही है। वेल, बस अब 10 जनवरी का इंतजार है कि आखिरकार 10 जनवरी कब आएगा और फाइनली इसका ट्रेलर हमें कब देखने को मिलेगा। वेल, दोस्तों आप लोग इस फिल्म के ट्रेलर को लेकर कितने एक्साइटेड हैं और साथ ही साथ shahrukh khan साहब के इस स्टेप को लेकर क्या कहना चाहते हैं जो कि वीएफएक्स को लेकर उन्होंने कदम उठाया, क्योंकि shahrukh khan साहब जब तक खुद को संतुष्ट नहीं करते तब तक वो अपने फैंस को वो चीज नहीं दिखाते। वेल, अब इंतजार की घड़ी बहुत जल्द खत्म होने वाली है क्योंकि 10 जनवरी को आपको पता चल जाएगा कि आखिरकार pathaan के वीएफएक्स पर कितना काम किया गया है। वेल, दोस्तों आप लोग कितने एक्साइटेड हैं इसके लिए नीचे कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में जो कि होगा आपके लिए काफी खास।